हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RAHUL ACADEMY पर। आज आपका है 27 जून और आज आपका SSC CPO का फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम खत्म हो चुका है। तो फर्स्ट शिफ्ट में आपके जितने भी जीके जीएस के क्वेश्चन पूछे गए थे उसको हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। देखिए आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि my story पुस्तक के लेखक कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कमला दास हैं। अमजद अली खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सरोद वाद्य यंत्र से है। अगला आपका क्वेश्चन था कि हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था, तो हल्दी घाटी का युद्ध आपका 18 जून 1576 ईस्वी को महाराणा प्रताप और आपके अकबर के बीच लड़ा गया था, जिसमें आपका अकबर विजयी रहा था। The guide पुस्तक के लेखक कौन है, तो the guide पुस्तक के लेखक आपके आर के नारायण है। पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे, तो पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष आपके के सी नियोगी थे। खेलो इंडिया यूथ गेम्स में खेलों की संख्या कितनी थी, तो खेलों की संख्या आपका 18 था। अगला आपका क्वेश्चन था कि सी पी डब्ल्यू डी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट होता है। वित्त आयोग का संबंध किस अनुच्छेद से है, तो वित्त आयोग का संबंध आपके अनुच्छेद 280 से है। मुद्रा योजना में एम का अर्थ क्या है, तो मुद्रा योजना में एम का अर्थ आपका माइक्रो होता है। अगला आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था, तो गौतम बुद्ध का जन्म आपके नेपाल के लुम्बिनी में हुआ था। नटाल कांग्रेस की स्थापना कब की गई थी, तो नटाल कांग्रेस की स्थापना आपका 22 मई अठारह सौ चौरानवे ईस्वी को महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया था। अगला आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि अनुच्छेद 48 ए का संबंध किससे है, तो पर्यावरण तथा वनों और वन्य जीव की रक्षा करने से है। अगला क्वेश्चन है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस अनुच्छेद में दिया गया है, तो अनुच्छेद 36 से 51 तक दिया गया है। और राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिया गया है, तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत आपके आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। अगला आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि टोक्यो ओलंपिक में भारत की रैंकिंग कितनी थी, तो भारत की रैंकिंग आपका 48 नंबर पर था। भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन है, तो भारत की सबसे ऊंची चोटी आपका कंचनजंगा चोटी है। दिवाली हिंदी हिंदू कैलेंडर के किस महीने में आता है, तो यह आपका कार्तिक महीने में आता है। अगला आपका क्वेश्चन था कि कथा सरित सागर किस भाषा में लिखा गया है, तो यह आपका संस्कृत भाषा में लिखा गया है। और किसके द्वारा लिखा गया है, तो सोमदेव के द्वारा लिखा गया है। अगला क्वेश्चन था कि किस संविधान संशोधन द्वारा एक ही व्यक्ति को एक या एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सातवां संविधान संशोधन 1956 में यह व्यवस्था किया गया था।
अगला आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि मेगास्थनीज किसके किसके राज दरबार में आया था? तो मेगास्थनीज आपका सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था, जो आपके चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भारत आया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि बैडमैन किसकी आत्मकथा है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा गुलशन ग्रोवर की आत्मकथा है। अनुच्छेद 75 के अनुसार मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। अगला क्वेश्चन था कि कुचिपुड़ी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो यह आपका आंध्र प्रदेश का नृत्य है। अगला क्वेश्चन था कि किस भारतीय राज्य की साक्षरता दर सबसे कम है? तो सबसे कम आपका साक्षरता दर बिहार का है। और सबसे ज़्यादा साक्षरता दर किस राज्य का है? तो वो आपका केरल राज्य का है। अगला आपका क्वेश्चन था कि एक बल्लेबाज को कितने तरह से आउट किया जा सकता है? तो एक बल्लेबाज को दस तरह से आउट किया जाता है, यानी कि दस प्रकार से आउट किया जा सकता है। वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? तो वास्को डी गामा आपका पुर्तगाल का रहने वाला था। यह भारत कब आया था? तो यह भारत आपका चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आया था। अगला आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि गिद्धा नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो गिद्धा नृत्य का संबंध और आपके भाखड़ा नृत्य भा, भांगड़ा नृत्य का संबंध, देखिए भांगड़ा नृत्य और आपका गिद्धा नृत्य का संबंध आपके पंजाब राज्य से है। तो देखिए आज हमने आपके 27 जून के फर्स्ट शिफ्ट के एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे यानी हमें मिले थे उसके बारे में हमने अच्छे से चर्चा किया। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहाँ से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। और अगर कोई क्वेश्चन छूटा हुआ है तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं कि यह क्वेश्चन आज के एग्जाम में हमारे पूछा गया था। और इसी तरह एनालिसिस पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसके बाद हम जो आपका सेकेंड शिफ्ट है उसका एनालिसिस लेकर आने वाले हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।